अस्सलाम वालेकुम, welcome to Miskeen Learning. इस वीडियो में हम आपको इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं helping verbs से। यहाँ आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि helping verbs क्या है और उनका इस्तेमाल कैसे होता है। Let's get started. What is a verb? Verbs are used to express an action or state of being. यानी verbs हमें एक्शन, काम क्या हो रहा है, अमल क्या हो रहा है, ये बताने में मदद करते हैं, या स्टेट ऑफ बीइंग यानी किसी के होने की हालत को जाहिर करते हैं। सबसे पहले देखते हैं एक्शन कैसे बताते हैं। Bird is flying, परिंदा उड़ रहा है। यहाँ पर एक्शन क्या है? फ्लाइंग, उड़ना, ये एक्शन है। ये एक फिजिकल एक्शन है, ये एक जिस्मानी एक्शन है। इसके अलावा जहनी एक्शन भी हो सकता है, जैसे कि मीना थिंक्स सीरियसली। यहाँ पर मीना सोच रही है, यहाँ पर वो फिजिकली कुछ नहीं कर रही है, जिस्मानी हरकत नहीं कर रही है, लेकिन ये एक जहनी एक्शन है। लिंकिंग, वर्ब लिंकिंग का काम कैसे कर रहा है? Raj is a happy boy. यहाँ पर जो वर्ब is है ये कोई एक्शन नहीं कर रहा है, लेकिन ये हमें ये बता रहा है कि राज की हालत कैसी है, राज किस स्टेट में है। Raj is a happy boy, Raj एक खुशगवार लड़का है। तो यहाँ पर जो वर्ब is है वो हमें हमारे सब्जेक्ट के साथ लिंक करने का काम कर रहा है। इसी तरह अली लुक्स सैड, अली उदास नजर आ रहा है। यहाँ पर जो वर्ब लुक्स है वो भी हमें सब्जेक्ट के साथ लिंक करने का काम कर रहा है। और तीसरा काम जो हमारा वर्ब करता है वो है हेल्प अदर verbs. यहाँ पर आते हैं हमारे helping verbs. अब हम helping verb को डिटेल में देखेंगे। helping verb को auxiliary verb भी कहा जाता है। इस जुमले को देखिए, I am going to the zoo. हर जुमला एक सब्जेक्ट और एक वर्ब से बनता है। उसके अलावा उसमें और दूसरी चीजें हो सकती हैं, लेकिन सब्जेक्ट और वर्ब ये जरूरी चीजें हैं। सबसे पहले देखिए, आई सब्जेक्ट है और गोइंग वर्ब है, जो कि इस सेंटेंस में मेन एक्शन है। जो काम हो रहा है वो जाने का काम हो रहा है। लेकिन यहाँ पर एक और वर्ब है और वो है एम। यहाँ पर इसका क्या काम है ये हम समझने की कोशिश करते हैं।
अगर मैं इस जुमले को ऐसे लिखूं, I going to the zoo, ये जुमला इनकम्प्लीट है, ये मुकम्मल नहीं है। इससे मुझे ये नहीं पता चल रहा है कि ये हाल में हो रहा है या ये माजी की बात हो रही है या ये मुस्तकबिल की बात हो रही है। यहाँ मुझे टाइम का पता नहीं चल रहा है। लेकिन जब मैं इस सेंटेंस में एम लगाती हूँ तो मुझे पता चलता है कि ये प्रेजेंट की बात हो रही है। I am going to the zoo, मैं ज़ू जा रही हूँ। तो इस तरह हमने देखा कि जो एम helping verb है उसने मेन वर्ब गोइंग की मदद की है इस सेंटेंस को समझाने के लिए, उस एक्शन को समझाने के लिए। इसलिए हम इसे helping verb कहते हैं। A helping verb does not show action. Helping verb जो होता है वो खुद कोई एक्शन या काम नहीं करता। It comes before the main verb to help show action. जो हमारा मेन वर्ब होता है, जो मेन काम करने वाला वर्ब होता है, ये उसके पहले लगाया जाता है। It sets the time और मूड। ये हमारा जो सेंटेंस है या वर्ब है उसका टाइम बताता है, वक्त बताता है या मूड बताता है। एग्जाम्पल एक और देखते हैं। I am eating a mango, I was eating a mango. दोनों ही सेंटेंस काफी सिमिलर है, लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है? एक जगह एम का इस्तेमाल हुआ है और एक जगह वॉज। एम और वॉज दोनों ही helping verbs हैं, लेकिन I am eating a mango में एम हमें क्या बता रहा है कि मैं आम खा रही हूँ, ये एक्शन अब हो रहा है। I was eating a mango में मैं आम खा रही थी, यहाँ पर मुझे ये पता चलता है कि ये एक्शन हो चुका है। इसलिए यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एम और वॉज से हमें टाइम का पता चलता है। हमने देखा helping verb टाइम बताने में हमारी मदद कैसे करते हैं, लेकिन मूड बताने में मदद कैसे करते हैं। अब देखिए इस सेंटेंस को, It might rain today. Might यहाँ पर हमारा helping verb है। सेंटेंस का मतलब है कि आज बारिश हो सकती है। तो यहाँ हम अंदाज़ा लगा रहे हैं कि बारिश शायद हो सकती है, ये यकीन से नहीं कह सकते कि बारिश होगी या नहीं होगी। इस तरीके के जब सेंटेंसेस होते हैं जहां हमें डाउट होता है या हम कुछ ऐसा सोचते हैं कि जो हकीकत में नहीं है पर हम चाहते हैं कि ऐसा हो, इस तरीके के सेंटेंसेस में हम helping verbs की मदद से मूड सेट करते हैं। जैसे यहाँ पर हमें पता है कि बारिश नहीं हुई है, टेंस के बारे में हम क्लियर हैं, टाइम के बारे में हम क्लियर हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता है कि बारिश होगी या नहीं होगी।
एक और एग्जाम्पल देखिए, Student should complete her homework. यहाँ पर जो helping verb है वो है शुड। यहाँ पर होमवर्क कंप्लीट करना वो मेन वर्ब है और स्टूडेंट हमारा सब्जेक्ट है, और शुड जो है ये हमें कंप्लीशन के बारे में ज़्यादा जानकारी दे रहा है कि जो स्टूडेंट है उसके लिए ये ज़रूरी है कि वो उस होमवर्क को कंप्लीट करे। इस सेंटेंस से हमें शुड से ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिल रही है। तो शुड इस वर्ड का यहाँ पे ऑर्डर देने के लिए या फिर ये समझाने के लिए कि ये ज़रूरी एक्टिविटी है, इम्पेरेटिव एक्टिविटी है, उसके लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो इस तरीके से helping verb हमें मूड बताने में हेल्प कर रहा है। एक और मूड है जो है इंटरोगेटिव। इंटरोगेटिव यानी सवाल जवाब के अंदाज में, पूछताछ के अंदाज में, कि हम यहाँ पर पूछ रहे हैं कि जो काम है वो हुआ या नहीं, जो एक्शन है वो हुआ या नहीं। जैसे यहाँ पे इस सेंटेंस में did she cry, यहाँ पर क्राई जो है वो मेन वर्ब है, वो मेन एक्शन है, और डिड लगाने से जो हमारा helping verb है, हम ये पूछ रहे हैं कि क्या वो रोई या नहीं, यानी एक्शन हुआ था या नहीं।
Helping verbs तेईस किस्म के होते हैं और यहाँ पर हमने उन सारे वर्ड्स को लिस्ट किया है। इस टेबल में आप कॉमन helping verbs देख सकते हैं उनके अलग अलग टेंसेस के हिसाब से, जैसे टू बी, टू have और टू do. In verbs के प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में अलग अलग फॉर्म्स दिए गए हैं जो helping verb की तरह इस्तेमाल किए जाते हैं।
अब हम कुछ स्टेप्स की मदद से आसानी से helping verb को हमारे जुमले में ढूंढेंगे। Step number one, find the subject. Subject को ढूंढिए। Find the main verb, फिर उस वर्ब को ढूंढिए जो आपके जुमले का मेन वर्ब है, जो मेन एक्शन बता रहा है। Third, look at the words between the subject and the main verb. Subject और मेन वर्ब के बीच के अल्फाजों को देखिए। जुमला पढ़ते हैं, Lata should have watered the plants. इसका क्या मतलब है कि लता को पौधों को पानी देना चाहिए था। सबसे पहले सब्जेक्ट ढूंढते हैं। लता सब्जेक्ट है क्योंकि इस जुमले में काम करने वाला कौन है, वो है Lata. Lata is the subject. अब एक्शन क्या हो रहा है? वाटर्ड, पानी देना, ये एक्शन हो रहा है, ये हमारा मेन वर्ब है। अब सब्जेक्ट और मेन वर्ब के बीच में कौन से वर्ड्स हैं? वो है should have, और शुड और हैव दोनों ही helping verbs हैं।
चलिए कुछ और मिसालें देखते हैं। यहाँ पर helping verb जो है वो रेड कलर में है और जो मेन वर्ब है वो ब्लू कलर में है। He does look excited. She will be going to Paris. They have returned all the books. They are running.
Friends, अगर आपको कोई डाउट्स हैं या आप कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिए। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.